बिश्मिल्ला रुक्मानियाओं डियर स्टूट्स हावर यू उमीद करता हूँ आप सब बच्छे कारिया से होगे और अपने अपने गुरों में स्टे हों स्टे सेफ्टी पॉलिसी को फॉलो कर रहे होगे हम एग्रिकल्चर सेक्टर पाकिस्तान को डिसकस कर रही है इस हमाले जो है कॉपरेटिफ फार्मिंग और मुखलिफ एग्रिकल्चर सेक्टर के शोगों के बारे में मैंने आपको डिसकस किया आज स्टूल्स जो टॉपिक हम स्टडी करने जा रहे हैं वो डिवेल्पिंग कर्वरी का एक को रिशू है वो बहुत एक मेजर इशू है क्योंकि इस और मिडल में जो है वो सरमायधार की शकल में तमाम प्रोड़क्शन को अपने होल्ड में करते थे और आर्टिफिशन शॉर्टेज क्रियेट करके महंगे डामों कंजूमर और मार्किट को सेल करते थे और सारा जो बेरिफिट है जो एक्शली फार्मर का था जो सर्प्लस फा अपिक है एरीकल्चर प्राइस पॉलिषी अब करेंगे विश्री अकशन पॉलि developments की शकल में ग्रेंड रेवलुशन की शकल में रही और दोजार तीन दोजार चार में इसका बड़ा रोला ला प्राइस पॉलिशी का लेकिन अभी तक यह प्रॉपर्ली एड़्जस नहीं हो पाई तो हम अपने टॉपिक को देखते हैं वट इस एग्रीकल्चर प्राइस पॉल मेशिनरी, बीज, खाद, स्वीट्स, अदर इंपॉट्स लाइक पानी, अलेक्रिसिटी और जो अदर इसके हैं फोरेस्ट्री, पोल्ट्री से रिकॉाइड और डेली से रिकॉाइड अगर उनकी कीमते इंपॉट्स की पहले से डिसाइड हो और उनके बनने के बाद उसकी ज और रोल प्ले कर रहा था, तो अब जैसे ही कीमत निकलती है या आटे की कीमत निकलती है, गॉवर्मेट उसकी कीमत पहले से एलान कर दिती है कि A, B, C, केटेगरी का आटा या शुगर की सी कीमत पर खरीद आ जाएगा, तो अगर इन अवर इंपुट्स और ऑउपुट्स की बुड़ाइस, कॉर्टन और इस तरह के दूसरे और यह गॉवर्मेंट की पॉलीसी का इसा है तो गॉवर्मेंट जब पहले से इंपुट और आउपुट की प्राइस को डिटर्मिन करें यह सुडेंट्स तो हम उसे agriculture price policy का noun देते हैं बचो agriculture price policy क्यों जरूरी थी वो मैंने आप से डिसकस किया हम और भी इसके कुछ objectives देखते हैं कि ये कहां कहां कैसा कैसा role play करती है तो देखें increase का production of particular crop किसी भी crop को उसकी production को बढ़ाने के लिए जहां mechanization की जरूरत है credit की जरूरत है वहां farmer को support करने की भी जरूरत है जब farmer को लगता है कि उसकी बनाई हुई फसल की उसको मुनासिब कीमत नहीं मिलेगी और inputs बावगात महंगे मिलते थे और उनके पास storage facilities ना होने की वजा से middleman उनको बहुत कम कीमत पर उनसे माँ खरीटा था तो डिसार्ट होते थे तो इस चीज़ को खतम करने के लिए इस factor को खतम करने के लिए और production को increase करने के लिए government ने agriculture price policy को introduce कर वा है बिल्कु इसी तरह import substitution वो inputs जो दूसरे मुलकों से मनगवाई जाती थी और उनकों मुख्लिब कीमतों पर बेचा जाता था जब उनकी prices pre-determined हो गई तो उससे local industry को भी ये encouragement मिली कि अगर हम इन चीज़ों को खुद बनाए खुद produce करें तो हमें अच्छी मुनासिब कीमत पर ये जो है फरुक्त की जा सकती है तो substitute त्यार होने हमारे मुलक में इस वज़ा से अपने मुलक में सब्सिचूट तयार करने के लिए उनकी prices पहले से determine की गई जिसको agriculture price policy का नाम दिया गया और number three वो crops जो export करना होती है exporting crops हमें उसके लिए उनकी prices को determine करना पहले से बहुत जरूरी था क्योंकि मैं पहले भी बताया मिडल में उसे कम कीमत पर खरीद कर आगे दूसरे ममालिक में महेंगे दावों करते थे तो गौर्मेंट ने मिडल में का रूल कम करने के लिए उसकी कीमत पहले से decide कर दी कि अगर आप ये बाहित के मुलक में 10 रूपे की product बेज रहे हैं तो आप फार्मर से लाइक आर्ट हमें में खरीदेंगे ताकि फार्मर को भी उसका हक मिले और आगे से मिडल में भी एक मुनासिब हद तक मुनाफ़ा कमा सके तो इस मकसद के लिए भी agriculture price policy ज़रूरी थी नमर फूर है balanced cropping pattern balanced cropping pattern से मुराद ये है कि जब हमें ये इल्म हो कि हमने किस मौसम में क्या production करनी है और कब उसको त्यार करना है और कब उसको फरोग करना है ये तमाम जो इतगामात है management है अगर इसमें government involved हो जाती है तो फिर farmer के लिए ये असानी हो जाती है कि उनकी फसलों को उनके खेतों से ही उनके फार्म से ही उठाना असान हो जाता था problem भी निकलती थी कि farmer के पास market तक कहुंचने के sources नहीं थे knowledge नहीं था information नहीं थी middleman इसका बहुत फाइदा उठा रहे थे तो government ने तमाम cropping pattern को balance किया कि तब आपने फसल को उगाना है कि उसके लिए जो आपको इंपुट्स चाहिए वो आपको फ़ला सेक्टर पर इतनी कीमत में available होंगे आपकी फसल जब तैयार होगी इस दुरान गॉर्मेंट अपनी फॉरी सी एगरी गल्चर की अनाउस करती है और फॉरी तोर पर उसको खरीदने की कोशिश करती है ताके उनकी फसले खराब ना हो उनकी फार्मिंग पर उनकी जो मेटीरियल है वो दाया ना हो और मिडल में अपना वोल प्ले ना कर सके बिल्कुल इसी तरह स्टुड़ेंट्स इसमें और जो अब्जेक्टिव से ही वो था इंक्रीज दा इकम लाइन ओफ फार्मर्स जब फार्मर को उसकी चीज की कीमत मुनासिब मिलेगी तो वो सबसे पहले कोशिश करेगा फार्मर कोशिश करेगा कि वो अपनी उस मक्सूस कीमत पर बेज़े उसको ज्यादा से ज्यादा पर कर रहा है इसी तरह में टेनिंग इकुटेबल टांज ओफ रे तो देखे बिचो टांज ओफ ट्रेड इकुटेबल नहीं थे सम्टाइब इंपूट बहना विजदा था आ आउन्पूट बहुत महिंगी होती थी तो इन टांज ट्रेड को ठीक करने के लिए गौर्मेंट ने प्राइस पॉलिसी को इंप्रोड्यूस करवाया इसी तरह मेरो इंदा गया बेवी डूरल अर्बाट सेक्टर यह सम्टाइम्स रूरल सेक्टर में कुछ प्रोड़क्स ब प्रोड्यूस करवाया कि तमाम सेक्टर्स को आपस में इस तरह जॉइंट गिया कि तमाम जगों पर एक जैसी कीमत पर ही जो है वो प्रोड़क्ट आपको इंपूट और आउट्पूट अवेलिमन होते थे इस तरह जो सबसे बड़ा फाइदा हुआ वो जो नाम है वो यही है स्टेबलाइजिंग एगरिकर्चर प्रायसे इंपूट प्रायसेज भी स्टेबल हुई और आउट्पूट की प्रायसेज भी डियर स्ट्टियन्स स्टेबल हुई तो बचो इसी तरह इंपोर्सिंग encouraging larger investment here is encouraging not F, encouraging larger investment इसका मकसद यह था कि जब लार्ज स्केल पर price policy determined होगी तो दूसरे मुर्टों से भी investor आए और उन्हें भी Pakistan में और developing countries में investment opportunities को gain किया क्योंकि उन्हें पहले से पता था कि इसमें government involved है और prices determined है और लोगों को पता था कि मैं कितने में कोई चीज खरीदूँगा और कितने में चीज सेल की जाएगी जिससे इसमें profit का margin निकला और दूसरे लोगों को इसमें attraction आई और इन्वेस्टमेंट की इसी तरा efficient use of resources एक और इसका objective था agriculture sector में efficient use of resources by efficient use of resources we mean when the resources of the country like water, electricity and soil are being used efficiently तो बचो जब mechanization के जरीए machinery, tools input की prices determined होई तो फिर farmers में उनको maximum utilize किया जिससे हमारी output बढ़ी और उन्हें बदा था कि आगे हमें इसकी कीवन भी मुनासिब मिलेगी जिससे और production level को encouragement मिली और farmers ने और production को promote किया इसी तरह हमें जो series of fertilizer मिले वो भी stable price पर मिले और इस सब का नतीज़ा ये निकला कि हमारा जो production function है वो shift कर गया upward कैसे? look at this today हमारा production function था ये output is a function of labor and capital जब output बढ़ती है तो production function यहां से यहां shift कर सकता है तो इस तरह हमने अपनी labor और capital को proper pricing के तरहे अपने output को पहले से बढ़ा लिया production function को increase कर लिया तो dear students उमीद करता हूँ कि आपको मेरा ये agriculture price policy का topic भी समझाया और आपने इसको study किया आप बचों से जो requirement है वो आपको आपने google classroom पर और दूसरी methodologies है उस पर assignment और quiz generate करूंगा वो आप quiz और assignment cover करेंगे ताकि आपको इन topics के बारे में मजीद knowledge मिल सके अर्टिल अल्लैस stay safe, stay home, Allah बच्छेज़